मेरे प्यारे देशवासियो, प्रधानमंत्री के नाते अनेक प्रकार के काम रहते हैं, फाइलों में डूबे रहते हैं, लेकिन मैंने मेरे लिए एक आदत विकसित की है कि मुझे जो चिट्ठियाँ आती हैं उसमें से रोज़ाना कुछ चिट्ठियाँ मैं पढ़ता हूँ और उसके कारण मुझे सामान्य मानवी से जुड़ने का एक अवसर मिलता है। भांतिभांति की चिट्ठियाँ आती हैं, अलगअलग प्रकार के लोग चिट्ठियाँ लिखते हैं। इन दिनों एक ऐसी चिट्ठी मुझे पढ़ने का अवसर मिला, मुझे लगता है कि मुझे ज़रूर आपको बताना चाहिए। दूर सुदूर दक्षिण में तमिलनाडु में मदुरै की एक हाउसवाइफ अरुलमोझी सरवनन, उन्होंने मुझे एक चिट्ठी भेजी। और चिट्ठी क्या थी? उन्होंने लिखा कि मैंने अपने परिवार में बच्चों की पढ़ाई वगैरह के ध्यान में रख के कुछ न कुछ इकोनॉमिकल एक्टिविटी करने की दिशा में सोचा, परिवार को थोड़ी आर्थिक मदद हो जाए, तो मैंने मुद्रा योजना से बैंक से पैसे लिए और बाज़ार के कुछ सामान ला करके सप्लाई करने की दिशा में कुछ काम शुरू किया। इतने में मेरे ध्यान में आया कि भारत सरकार ने गवर्नमेंट ई-मार्केटप्लेस नाम की कोई एक व्यवस्था खड़ी की है। तो मैंने ढूंढा ये क्या है, कुछ लोगों से पूछा, तो मैंने खुद को भी उसमें रजिस्टर करवा दिया। मैं देशवासियों को बताना चाहता हूँ, आपको भी मौका मिले तो आप इंटरनेट पर GeM, E G E M, उसकी विजिट कीजिए। एक बड़ी नए प्रकार की व्यवस्था है। जो भी सरकार में कोई चीज़ सप्लाई करना चाहता है, छोटीछोटी चीज़ें भेजना चाहता है, बिजली के बल्ब भेजना चाहता है, डस्टबिन भेजना चाहता है, झाड़ू भेजना चाहता है, चेयर भेजना चाहता है, टेबल भेजना चाहता है, बेचना चाहता है, वो उसमें अपना नाम रजिस्टर करवा सकता है। वो क्या क्वालिटी का माल है उसके पास, वो उसमें लिख करके रख सकता है, कितने में वो बेचेगा वो लिख सकता है। और सरकार के डिपार्टमेंट को कंपल्सरी है कि उन्होंने उस पर विजिट करना होगा, देखना होगा कि ये सप्लाई करने वाले क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ न करते हुए सस्ते में कौन पहुंचाता है, और फिर उसको ऑर्डर करना होता है। और इसके कारण बिचौलिए ख़त्म हो गए, सारी ट्रांसपेरेंसी आ गई, इंटरफेस नहीं होता है, टेक्नोलॉजी के माध्यम से ही सब होता है। तो GeM के अंदर जो लोग रजिस्ट्री करवाते हैं, सरकार के सभी डिपार्टमेंट उसको देखते रहते हैं। बीच में बिचौलिए नहीं होने के कारण चीज़ें बहुत सस्ती मिलती हैं। अब ये अरुलमोझी मैडम ने सरकार की इस वेबसाइट पे वो जो जो सामान दे सकती हैं उसका सारा रजिस्ट्री करवा दी। और मज़ा ये है कि उन्होंने मुझे जो चिट्ठी लिखी है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। उन्होंने लिखा कि एक तो मुझे मुद्रा से पैसे मिल गए, मेरा कारोबार शुरू हो गया। GeM के अंदर मैंने मैं क्या दे सकती हूँ वो सारी सूची रख दी और मुझे प्रधानमंत्री कार्यालय से आर्डर मिला, पीएमओ से। अब मेरे लिए भी नई खबर थी, पीएमओ ने क्या मंगवाया होगा। तो उसने लिखा है कि पीएमओ ने मेरे से दो थर्मोस खरीदे और 1600 रुपया के मुझे पेमेंट भी मिल गया। ये है empowerment, ये है एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने का अवसर। शायद अरुण मोदी जी ने मुझे चिट्ठी न लिखी होती तो मेरा भी शायद इतना ध्यान नहीं गया होता कि GeM की व्यवस्था से दूर सुदूर एक गृहिणी छोटा सा काम कर रही है, उसका माल प्रधानमंत्री कार्यालय तक खरीदा जा सकता है। यही देश की ताकत है। इसमें ट्रांसपेरेंसी भी है, इसमें empowerment भी है, इसमें एंटरप्रेन्योरशिप भी है। Government e marketplace GeM GeM, मैं ज़रूर चाहूँगा कि जो इस प्रकार से सरकार को अपना माल बेचना चाहते हैं उससे ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े। मैं मानता हूँ minimum government and maximum governance का एक बेहतरीन उदाहरण है ये। और इसका लक्ष्य है मिनिमम प्राइस और maximum ease, efficiency and transparency.